हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाला हूं आपके साथ NPS trust, national pension system trust में आई हुई वैकेंसी के बारे में। और आप यहां पे देख सकते हैं जो कि यहां पे आपको मिल जाएगा अभी अपडेटेड वैकेंसीज जो जो हैं उनका लिस्ट यहाँ पे मैंने अपलोड किया हुआ वीडियो, तो वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा राइट साइड ऊपर में, तो वहाँ पे आप जाकर चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो इस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों के लिए ही वैकेंसी है। इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे पहले बताया गया है और ये जो वैकेंसी है ग्रेड बी और ग्रेड ए दोनों के लिए ही अवेलेबल है यहाँ पे। तो एक में एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, एक में एक्सपीरियंस नहीं मांगा हुआ है। जो आपका Last Date of application है यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ January 2020 है ग्रेड बी मैनेजर के लिए, और यहाँ ग्रेड ए के लिए भी सेम डेट और सारी चीज़ें अप्लीकेबल है। बाकी जो कॉल लेटर है, एग्जाम है, वो सब कुछ आपको बाद में इसी वेबसाइट पे इसके N P S trust dot O R G dot in पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे देख लेते हैं डिटेल्स ऑफ वैकेंसी के बारे में जो बताया गया है। यहाँ पे ग्रेड बी में जनरल की जो वैकेंसी है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे जो है 4 है, जहाँ पे जनरल के लिए 3, ओबीसी के लिए 1 है। पे स्केल भी आपका मेंशन किया हुआ है यहाँ, काफ़ी अच्छा पे स्केल है। और यहाँ पे अगर ग्रेड ए की बात करें तो यहाँ पे केवल जनरल की वैकेंसी है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे जो है आपका 9 है और 6 जनरल, ओबीसी 2, एससी 1। तो इस तरीके से ये वैकेंसी बाइफर्केट किया गया है। यहाँ पे पे स्केल जो मेंशन किया है 28,150 किया गया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो eligibility criteria grade B officer के लिए है, जनरल में जो अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में मेंशन किया गया है C A, C F A, C S and C M A। तो अगर आपने क्वालिफाई किया हुआ है तो एलिजिबिलिटी यहाँ पे बताया गया है। Masters degree in any discipline, यानी कि यहाँ देखिए सब में कॉमा लगा है तो एम कॉम भी है आप यहाँ पे तो भी अप्लाई कर सकते हैं। Bachelors degree in law, bachelors degree in engineering, अगर आपने ये सारे किया है तो एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। लेकिन बैचलर डिग्री ऑफ कॉमर्स यानी बी कॉम आपने किया है और एनी ग्रेजुएट है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली मेंशन है बैचलर डिग्री किसका होना चाहिए, आपका लॉ का होना चाहिए, इंजीनियरिंग का है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर C A, C M A, C F A या सी एस है तो अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एक्सपीरियंस आपका यहाँ पर रखा गया है 3 इयर्स का, जो वेरियस फील्ड में आपका होना चाहिए एज पर आपका जो क्वालिफिकेशन है। अपर एज लिमिट यहाँ पे 30 ईयर्स बताया गया है, एज ऑन थर्टीएथ नवंबर को मैच करना चाहिए। नेक्स्ट जो फ्रेशर की वैकेंसी है यहाँ पे ग्रेड ए ऑफिसर जनरल के लिए है, जहाँ पे सेम क्वालिफिकेशन मेंशन किया गया, master degree in any discipline यानी कि एम कॉम है तो भी एलिजिबल है, एम ए एम कॉम अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन है। Bachelor's degree in law, bachelor's degree in engineering and C A, C F A, C S, C M A, तो ये क्वालिफिकेशन है सारे तो एलिजिबल है। यहाँ पे अगेन ग्रेजुएट अप्लीकेबल नहीं है। एक्सपीरियंस नील है, यानी विदाउट एक्सपीरियंस भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास 1 साल 2 साल एक्सपीरियंस है, आप ऊपर वाले में नहीं कर सकते तो यहाँ पे भी कर सकते हैं। एज यहाँ पे भी 30 ईयर्स रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे जो है नॉलेज आपका होना चाहिए एम एस ऑफिस में। यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट नहीं मांगे, आपको नॉलेज होना चाहिए नॉलेज सिर्फ। इंपॉर्टेंट पॉइंट है मोड ऑफ सिलेक्शन, जो आपको एज क्राइटेरिया है उसमें relaxation as per rule government जो भी आपका कास्ट वाइज मिल जाएगा। ऑफिसर ग्रेड बी के लिए यहाँ पे बताया गया है फेज वन का ऑनलाइन एग्जामिनेशन होने वाला है। सभी स्ट्रीम के लिए पेपर वन होने वाला है। यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे जिसका आपको यहाँ पे चीज़ें बताया गया है, मतलब सिलेबस क्या क्या सब्जेक्ट्स कवर किए जाएंगे। टू हंड्रेड मार्क्स का आपका होने वाला है और वन फिफ्टी मिनट्स आपको यहाँ पे ड्यूरेशन मिलने वाला है, यानी कि आपको टू आवर्स थर्टी मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद paper one for phase one online examination under as, मतलब ये जो सिलेबस बताया उसको यहाँ पे बाइफर्केशन करके बताया गया है किस आ, से कितने कितने मार्क्स के कौन से क्वेश्चंस होंगे, उनमें टाइम क्या मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें बताया गया। फाइनेंशियल सेक्टर अवेयरनेस होगा और जनरल अवेयरनेस सारे इस तरीके से बाइफर्केट होंगे। और यहाँ पे वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी है पेपर वन के पेपर फेज में वन में। Phase two examination process and it will be conducted on final selection of the candidates. तो यहाँ पे फेज टू होगा जहाँ पे कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करके बुलाया जाएगा, तो ये बताया गया है। कैसे फेज टू का क्या एग्जाम होगा वो सारा बताया गया है।
इसी तरीके
ऑल स्ट्रीम के लिए यहाँ पे देखिए इंग्लिश का डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा हंड्रेड मार्क्स का सिक्सटी मिनट यानी एक घंटे का। एंड जनरल जो होगा यहाँ पे पेपर टू आपका फेज टू में पेपर दो है, फेज वन में वन पेपर है। यहाँ पे कॉमर्स से रिलेटेड आपके जो फाइनेंशियल हैं सेक्टर से रिलेटेड हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे और इसमें फोर्टी मिनट्स का आपको ड्यूरेशन का टाइम मिलेगा। यहाँ पे भी आप जो निगेटिव मार्किंग है वो वन फोर्थ दिया गया है। नेक्स्ट जो है फेज थ्री इंटरव्यू है, जो भी कैंडिडेट फेज वन के बाद फेज टू क्लियर करेंगे, फेज टू क्लियर करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू आप जो भी हैं हिंदी इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में आप दे सकते हैं जिसमें भी आप कंफर्टेबल होंगे। और ये जो यहाँ पे ये दोनों के लिए ही आई थिंक है, यानी दो नो ही।
यहाँ पे टेस्ट है टेस्ट है।
अब यहाँ पे देखिए वेटेज बताया गया है कैसे होगा। Marks obtain in phase two, यानी आपका जो फेज वन का एग्जाम है वो क्वालिफाइंग है एक तरीके से। फेज टू में सेवेंटी परसेंट, फेज थ्री में जो होगा टेन परसेंट एंड इंटरव्यू का जो होगा ट्वेंटी परसेंट। तो इस तरीके से फाइनल लिस्ट जो है बनाया जाएगा। सेम वे में आपका यहाँ पे ग्रेड ए ऑफिसर के लिए भी दो स्टेज का प्रोसेस है। यहाँ पे phase one online examination, phase two यहाँ पे है आपका ग्रुप डिस्कशन एंड इंटरव्यू। तो यहाँ पे फेज टू में आपका रिटर्न नहीं होगा, ओनली फेज वन का ऑनलाइन एग्जामिनेशन है जिसमें आपका जो सिलेबस है सेम ऊपर जो ग्रेड बी के लिए सेम उसी तरीके से रखा गया है। और यहाँ पे जो फेज वन क्वालिफाई करेंगे फेज टू में जीडी और इंटरव्यू के थ्रू उनका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे वेटेज क्या दिया गया है, तो यहाँ पे वेटेज आपका फर्स्ट जो फेज वन है सेवेंटी परसेंट, जीडी में ten percent and interview twenty percent में रहने वाला है। पे अलाउंस के बारे में यहाँ पे बता दिया गया है। आपका पे अलाउंस जो बेसिक यहाँ पे रहेगा thirty five thousand one fifty, other allowance जो है यानी कि D A H R A, local compensatory, national pension scheme, जो भी है सारी बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं। सी टी सी आपका अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे बताया गया, देखिए ट्वेंटी वन लाख पर एनम बैठने वाला है ग्रेड बी ऑफिसर पे। और आपका जो ग्रेड ए का ऑफिसर है यहाँ पे आपका सी टी सी अप्रोक्सीमेटली एटीन लाख का बनने वाला है। सो काफ़ी अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए, तो प्लीज़ प्रिपेयर जरूर करें। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बताया गया है तो general E W S O B C के लिए thousand rupees and S C S T P W BD and women candidates exempted. So friends, ये पूरी इंफॉर्मेशन एक तरीके से इससे ब्रीफ इंफॉर्मेशन है इस Notification का। So before filling the form please read notification carefully और अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को जरूर ध्यान में रखिए। तो thank you friends for watching this video और अपडेटेड वीडियो के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यहाँ पे आई बटन पे भी।